Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम पढ़ने वाले हैं 10 नवंबर का Current Affairs और डेली की तरह हम अपने Current Affairs की शुरुआत आज के मोटिवेशनल थॉट से करते हैं। आज का थॉट है, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा। थक कर न बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो जो लक्ष्य हमने अपने लिए सोचा है हम उसे ज़रूर प्राप्त करेंगे। सफ़र में रुकावटें तो होंगी, लेकिन हर रुकावट को पार करके हमें अपनी मंजिल को पाना है। तो चलिए पढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं। 10 दिसंबर का दिन, 10 दिसंबर को कौन सा डे रहता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट डे जो रहता है वो 10 दिसंबर को रहता है। इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे। क्वेश्चन है तो फर्स्ट क्वेश्चन है आज का कि ऑक्सफैम इंडिया के द्वारा जारी की गई इंडियन इक्विसिटी रिपोर्ट 2022 में डिजिटल डिवाइड में सर्वाधिक पहुंच वाला राज्य कौन सा है? बहुत क्रिटिकल सी लैंग्वेज हो गई है, थोड़ा इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं। क्वेश्चन ये है कि जो 2022 में रैंकिंग आई है, जो ऑक्सफैम इंडिया ने जारी की है, उसके अनुसार ऐसा कौन सा राष्ट्र है जहां पर डिजिटल डिवाइड जो है वो मतलब जो इंटरनेट की पहुंच है वो सर्वाधिक पहुंची है और डिजिटल डिवाइड जो है वो कहाँ पर अधिक है। तो सबसे अधिक इंटरनेट जो है वो कहाँ पर मिला है? तो महाराष्ट्र में मिला है। और सबसे कम इंटरनेट कहाँ पर मिला है? बिहार में मिला है। तो ये याद रखिएगा। और डिजिटल डिवाइड का मतलब होता है कि जैसे कि कितने लोगों तक इंटरनेट की पहुंच नहीं हो पा रही है। तो जैसे हम डिवीज़न मेल फीमेल में देखते हैं तो वो डिवीज़न यहाँ पर भी बताया गया है कि पुरुषों की तुलना में महिलाओं के पास 33% क्या है, कम इंटरनेट है। मतलब अगर पुरुषों के पास इंटरनेट अधिक है जबकि महिलाओं के पास इंटरनेट अपेक्षाकृत कम है। तो याद रखिएगा ये कि डिजिटल डिवाइड की रैंकिंग आई है, सबसे अधिक महाराष्ट्र में जो है वो इंटरनेट पहुंच है और सबसे कम है बिहार में। माझी वसुंधरा कार्यक्रम की शुरुआत किस स्टेट ने की है? तो महाराष्ट्र ने की है। अब महाराष्ट्र का नाम आया है तो आपको पता होगा अभी यहाँ पर इलेक्शन हुए थे, तो महाराष्ट्र के सीएम कौन है? एकनाथ शिंदे, इनका नाम याद रखिएगा। और सबसे बड़ा जो रबर बैंड रबर डैम बना है वो कहाँ पर बना है? वो बिहार में बना है। तो बिहार का भी नाम आपको याद रखना है। फिर सेकंड क्वेश्चन है, कल हमने पढ़ा था कि टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर में जो टॉप 50 महिलाएं थी, टॉप 100 महिलाएं थी, तो उसमें इंडिया की 6 महिलाओं को शामिल किया था। आज हम पढ़ेंगे कि टाइम मैगजीन के द्वारा जो पर्सन ऑफ द ईयर 2022 का अवार्ड है किसे दिया गया है? तो ये जेलेंस्की को दिया गया है। ये नाम आप सभी ये बहुत ही चर्चित नाम है। तो जेलेंस्की कौन है? तो अभी यूक्रेन में जो युद्ध की स्थिति चल रही है तो यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं ये, और यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की हैं। और जो यूक्रेन की स्प्रेड है, तो स्प्रेड ऑफ यूक्रेन के लिए भी अवार्ड मिला है जेलेंस्की को। तो इनका नाम आपको याद रखना है कि ये कौन है, टाइम मैगजीन ने इनको पर्सन ऑफ the year का अवार्ड मिला है। फिर क्या आपको पता है कि यूक्रेन की राजधानी क्या है? ये प्रश्न अभी रिसेंट एग्जाम में पूछा गया है। तो यूक्रेन की राजधानी है, इससे याद रखिएगा कि कीव, यूक्रेन की राजधानी कीव है, क्योंकि अभी यूक्रेन बहुत चर्चा में रहा तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर जेलेंस्की को अभी इसके पहले एक और अवार्ड मिला था, वो था लिबर्टी पुरस्कार, इसको भी याद रखिएगा। और ऋषि सुनक जो है वो इंग्लैंड के कौन बन चुके हैं, पीएम बन चुके हैं, और उनकी पार्टी कौन सी है, वो कंजर्वेटिव पार्टी से बिलोंग करते हैं। पहला सीएनजी टर्मिनल कहाँ पर लगा है? तो सीएनजी टर्मिनल भावनगर गुजरात में लगा है। सीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? Compressed natural gas. और यदि एलपीजी का फुल फॉर्म पूछा जाए तो लिक्विड पेट्रोलियम गैस। इस तरीके से साइंस में फुल फॉर्म पूछे जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आज हम जितने क्वेश्चन पढ़ेंगे इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। बायोडाइवर्सिटी पर कनाडा के मॉन्ट्रियल में कौन सा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का आयोजन किया गया है? तो देखिए, सबसे पहले हम एक एक टर्म को समझेंगे अच्छे से कि बायोडाइवर्सिटी क्या है। तो बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है? बायोडाइवर्सिटी होती है बायो प्लस डाइवर्सिटी। बायो मतलब क्या है? बायोलॉजी, जिसमें पूरा फ्लोरा आता है, फोना आता है, जीव जंतु सब कुछ आते हैं। और डाइवर्सिटी का मतलब होता है विविधता, अर्थात जो पर्यावरण में पाए जाने वाली जीव जंतुओं, फूल, वृक्षों, फल, पौधों, जो भी पूरा बायोलॉजी के अंदर जो भी विविधता पाई जाएगी वो सब क्या कहलाएगी? बायोडाइवर्सिटी कहलाएगी। तो आपने इसके पहले कोप, कोप क्या होता है? सीओपी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी। आपने पढ़ा होगा कि कोप 27 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? मिस्र में किया गया था। और कोप 26 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो ये किया गया था ग्लासगो में। ये सब हम पहले पढ़ चुके हैं। तो ये जो कोप हुआ था वो वाला जो कोप है वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड तो वो भी है, लेकिन वो क्लाइमेट से रिलेटेड था और ये बायोडाइवर्सिटी वाला कोप अलग होता है। तो याद रखिएगा कोप 15 का आयोजन होने वाला है और ये कहाँ होने वाला है? कनाडा में। कनाडा में किस स्थान पर? मॉन्ट्रियल स्थान पर। अब चूंकि यहाँ पर एक शब्द आया है मॉन्ट्रियल, तो आपने एक मॉन्ट्रियल कन्वेंशन का नाम सुना होगा, ये भी बहुत अधिक फेमस है। तो मॉन्ट्रियल जो कन्वेंशन है वो किससे रिलेटेड है? वो ओजोन डिप्लीशन से रिलेटेड है, जो ओजोन परत का क्षरण होता है उससे रिलेटेड है। और जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है उसकी स्थापना कब की गई थी? तो 16 सितंबर 1887।
ये डेट याद रखिएगा 16 सितंबर 1887। इसीलिए 16 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ओजोन दिवस मनाया जाता है। इसको याद रखिएगा आप, 1887, 1987 का समय है। अब ये ओजोन परत का क्षरण किस तरीके से होता है, तो इस कॉन्सेप्ट को भी थोड़ा समझ लीजिए। जो सूर्य होता है तो सूर्य से आने वाली जो परावैगनी किरणें होती हैं, तो यहाँ पर क्या है, समताप मंडल में परत पाई जाती है, लेकिन जो सूर्य से जो सी एफ सी और जो फ्रियॉन है उसका क्या है, यूज़ बढ़ जाने के कारण जो ये परत है इसमें क्या हो रहा है, धीरे धीरे क्षरण हो रहा है, जिसके कारण धरती से आने मतलब सूर्य से आने वाली परावैगनी किरणें अल्ट्रा अल्ट्रावायलेट रेज जो हैं वो क्या हो जाती हैं, वो धरती पर आ जाती हैं, जिसके कारण कैंसर और अनेक प्रकार की बीमारियां होती हैं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। हम पढ़ रहे थे बायोडाइवर्सिटी, तो बायोडाइवर्सिटी पर कौन सा कन्वेंशन होने वाला है, कोप फिफ्टीन होने वाला है, और कहाँ होने वाला है, मॉन्ट्रियल कनाडा में होने वाला है। ये आपको याद रखना है। और 16 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो ओजोन परत दिवस मनाया जाता है। अब एक क्वेश्चन और आपसे पूछा जा सकता है, बायोडाइवर्सिटी आया है तो बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड कुछ फैक्ट कि सबसे पहले तो आपसे यही पूछ सकते हैं कि बायोडाइवर्सिटी डे कब मनाते हैं, तो 22 मई को मनाते हैं। अब 22 मई की बात आई है तो आपको 22 तारीख से रिलेटेड सारी चीज़ें, जैसे कि 22 मार्च को कौन सा दिवस रहता है, तो विश्व जल दिवस रहता है। फिर 22 अप्रैल को कौन सा दिवस रहता है, तो जल के बाद आएगी पृथ्वी, तो पृथ्वी दिवस रहता है, विश्व पृथ्वी दिवस। और अगर आपसे पूछा जाए कि 22 मई को कौन सा दिवस रहता है, तो विश्व जैव विविधता दिवस रहता है। I hope अब ये 22 तारीख आपके दिमाग में आ गई होगी कि कौन-कौन से डे रहते हैं। फिर बायोडाइवर्सि-, बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड दो प्रोटोकॉल और हैं जो इंटरनेशनली ही काम करते हैं। एक है कार्टोजोना प्रोटोकॉल और एक है नगोया प्रोटोकॉल। इन दोनों का संबंध भी बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन से है। जो पूरी दुनिया में सबसे अधिक बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है वो जो अमेज़न फॉरेस्ट है वहाँ पर पाई जाती है। इसीलिए इसे क्या बोला जाता है, इसे पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है या लंग्स ऑफ the earth किसे कहा जाता है, वो अमेज़न वन को कहा जाता है। इंडिया में अगर हम बात करते हैं तो इंडिया में सबसे अधिक बायोडाइवर्सिटी कहाँ होती है, तो जो वेस्टर्न घाट वाला पोर्शन होता है यहाँ पर बहुत अधिक बायोडाइवर्सिटी होती है और पूर्वी घाट में भी बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, याद रखिएगा। और बायोडाइवर्सिटी एक्ट कब आया था, तो बायोडाइवर्सिटी जो एक्ट आया था वो आया था 2002 में, और जो फिर लागू हुआ था वो हुआ था 2003 से। इतने पॉइंट अगर आपको बायोडाइवर्सिटी से पता है तो किसी भी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, चाहे वो प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो, आपसे बन जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में आरबीआई के द्वारा किस देश के मध्य करेंसी स्वैप एग्रीमेंट जारी किया गया। अब ये टर्म है, आया है एक करेंसी स्वैप एग्रीमेंट। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि तीसरे देश की मुद्रा उपयोग का उपयोग को द्विपक्षीय व्यापार में यूज़ ना करना। इसका मतलब क्या है, जैसे कि अभी हम बहुत सारे देशों के साथ जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है वो डॉलर में होता है, लेकिन भारत का ऐसा मानना है कि हमें क्या करना है, डॉलर पर अपनी निर्भरता को ख़त्म करना है। इसीलिए आरबीआई के द्वारा जो मालदीव है, तो मालदीव के साथ क्या किया गया है, एक समझौता किया गया है, करेंसी स्वैप एग्रीमेंट जारी किया गया है कि अब हम रुपए में ही क्या करेंगे, ट्रांसपोर्ट की मुद्रा के रूप में यूज़ करेंगे। फिर जो मालदीव है वो किसका सदस्य है, कौन से संगठन का, तो वो सार्क का सदस्य है। सार्क की स्थापना कब हुई थी, 1985 में हुई थी। और वर्तमान में कितने देश हैं, 8 देश हैं वो सार्क में स्थित हैं। एक क्वेश्चन और आपको पता होना चाहिए, जो इंटरनेशनल रिलेशन है, तो सार्क का मेंबर भारत भी है, मालदीव भी है और पाकिस्तान भी है। तो पाकिस्तान तो हमारे साथ कोई टाई अप करेगा नहीं और ना ही हम पाकिस्तान के साथ करेंगे, इसीलिए हम अलग-अलग देशों के साथ क्या कर रहे हैं, इस तरीके के जो पॉलिसीज़ हैं उनको चला रहे हैं, एग्रीमेंट को साइन कर रहे हैं, ताकि सार्क के जो मेंबर हैं, जो भारत के पड़ोसी देश हैं, उनके साथ क्या क्या हो सके, संबंध अच्छे हो सके और आयात निर्यात को बढ़ावा मिल सके। फिर मालदीव की बात आई है तो भारत और मालदीव के बीच में एक युद्ध अभ्यास होता है जिसका क्या नाम है, एकुवेरन। जो एकुवेरन एक्सरसाइज है वो भारत और मालदीव के बीच होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि national internet exchange of India का 43वां इंटरनेट एक्सचेंज कहाँ पर आयोजित किया गया है? ये क्या है, exchange of India. Exchange of India जो है इसका कौन से नंबर का है, 43वां इंटरनेट एक्सचेंज है। इसका आयोजन किया गया है विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम में ये, ये कितना डेटा देगा, तो वन जी बी पर सेकेंड, एक जी बी पर सेकेंड में डेटा मिल जाएगा। फाइव जी सेवा की शुरुआत कब से हुई है इंडिया में, तो 1 अक्टूबर 2022, ये डेट याद रखिएगा। और डिजिटल इंडिया और बहुत सारी स्किल इंडिया, बहुत सारे ऐसे डिजिटली साक्षरता को बढ़ाने के लिए अभियान चलाए जा रहे हैं। फिर मिलन अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया था, ये तो इसका आयोजन भी विशाखापट्टनम में किया गया था। भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय कौन सा है, ये प्रश्न रिसेंटली एग्जाम में पूछा गया है, तो वो है तेलंगाना। फिर अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज की स्थापना कहाँ हुई है, तो ये हुई है गुजरात में, गांधीनगर में, इसको भी याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि table tennis federation of India की अध्यक्ष कौन बनी है, तो table tennis federation of India की जो अध्यक्ष बनी है वो बनी है मेघनाथ अहलावत। इनका नाम आपको याद रखना है, मेघनाथ अहलावत कौन बनी है, table tennis federation of India की हेड बनी है।
अखिल भारतीय फुटबॉल संघ के जो हेड हैं वो कौन है? वो हैं कल्याण चौबे, इनका नाम याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बीबीसीआई बीसीसीआई के जो हेड हैं वो कौन है? रोजर बिन्नी। रोजर बिन्नी। रोज रोज हम क्रिकेट देखते हैं तो इससे याद कर लीजिए कि रोजर बिन्नी जो है वो बीसीसीआई के हेड बने हैं। फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है कि मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो अभी हमने पढ़ा था कि 10 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? मानवाधिकार मनाया जाता है। ये मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 10 दिसंबर 1948 को ह्यूमन राइट का जो ह्यूमन राइट का जो बनाया गया था, जो पूरा प्रोस्पेक्टस बनाया गया था, उस पर साइन हुए थे। याद रखिएगा 10 दिसंबर का दिन। और इस बार की जो थीम है वो है गरिमा, स्वतंत्रता और सभी के लिए न्याय। याद रखिएगा थीम भी आपसे पेपर में पूछी जा सकती है। तो इस बार की जो थीम रखी गई है वो कौन सी है? गरिमा, स्वतंत्रता और सभी के लिए न्याय, dignity, freedom, justice for all. ये क्या है? जो मानवाधिकार दिवस है उसकी थीम है। फिर आपसे पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो 1993 के एक्ट के तहत स्थापना की गई थी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की। और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान में हेड कौन है? तो वो है जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा, इनका नाम याद रखना है। और फर्स्ट जो है वो कौन बने थे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष? तो वो भी थे रंगनाथ मिश्रा। तो इनका नाम आपको अच्छे से याद रखना है, ये दोनों नाम आपसे पूछे जा सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीर्ति गई दीपम त्योहार का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये एक फेस्टिवल है कीर्ति गई दीपम, जो तमिलनाडु मदुरई में मनाया जाता है। फिर मदुरई की बात आई है तो यहाँ पर मीनाक्षी मंदिर है जो बहुत अधिक फेमस है। और यहाँ पर क्या है, उत्कृष्ट जो द्रविड़ शैली है उसके मंदिर पिरामिड शेप में क्या है बनाए गए हैं, जो बहुत ही फेमस हैं। पोंगल और जलीकट्टू त्यौहार भी तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है। फिर जो डॉल्फिन है तो गुगोंग गुगोंग संरक्षण केंद्र कहाँ पर बना है? तो ये तमिलनाडु में बना है। ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है। हाल ही में नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए आज बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है। नाबार्ड के हेड इसके पहले थे गोविंद चिंतालू, तो उनके स्थान पर वर्तमान में नाबार्ड के हेड हैं साजी केबी। साजी केबी जो है वो वर्तमान में नाबार्ड के हेड बने हैं। नाबार्ड की स्थापना कब की गई? तो 12 जुलाई अठारह सौ बयासी को, 12 जुलाई अठारह सौ बयासी, उन्नीस सौ बयासी को शिवरामन समिति की रिकमेंडेशन पर नाबार्ड की स्थापना की गई। नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। और नाबार्ड डायरेक्ट आप अगर कोई कृषक चाहे कि वो डायरेक्ट नाबार्ड से लोन ले लेगा तो ऐसा नहीं होता है। नाबार्ड पहले क्या करता है, नाबार्ड बैंकों को लोन देता है, फिर बैंकों के द्वारा कुछ पर्टिकुलर उस पर किसको लोन दिया जाता है? जो पर्सन है जो लोन लेना चाहता है कृषक, उसको लोन मिलता है। इस तरीके से नाबार्ड अपने लोन की प्रोसेस कंप्लीट करता है। पहला नैनो खाद्य प्लांट कहाँ पर बना था? पहला नैनो खाद्य प्लांट गुजरात में बना था और इसके बाद दूसरा नैनो खाद्य प्लांट का आयोजन प्रयागराज में प्रयागराज में बना था। तो याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीना नायर बीना नायर ने विज्ञान के क्षेत्र में विशेष योगदान देने के लिए किस देश के राष्ट्रपति अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो बीना नायर कौन है? बीना नायर एक शिक्षिका हैं और उन्होंने थ्री डी प्रिंटिंग पर, पर बहुत अधिक काम किया है, इसीलिए इनको ऑस्ट्रेलिया का ऑस्ट्रेलियन पीएम अवार्ड मिला है। ऑस्ट्रेलिया के पीएम वर्तमान में कौन है? एंथनी एल्बनीज। इनका भी नाम याद रखना है आपको। और ये ऑस्ट्रेलिया में एज अ शिक्षक इन्होंने काम किया है और ये बहुत ही बड़ा काम है, ये अवार्ड उनके सम्मान के लिए दिया जा रहा है। फिर आज का प्रश्न है कि वर्तमान में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पद पर कौन नियुक्त किया गया है, ये आपको बताना है। आ, आपको पता होगा कि इसके पहले जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के हेड थे उनका प्लेन एक्सचेंज प्लेन क्रैश हुआ था तो उसमें उनका निधन हो गया था। उनका नाम भी यदि आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो ये आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे, रिवाइज कर लीजिएगा, ये आपसे पूछे जा सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे। एक बार क्विकली रिवाइज करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन था कि डिजिटल डिवाइड में सबसे अधिक पहुंच इंटरनेट कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है और सबसे कम बिहार में है। फिर सेकंड क्वेश्चन था कि कोप फिफ्टीन बायोडाइवर्सिटी पर जो कन्वेंशन होने वाला है वो कहाँ होना है? मॉन्ट्रियल कनाडा में होना है। थर्ड क्वेश्चन है आरबीआई ने मालदीव के साथ करेंसी स्वैप एग्रीमेंट साइन किया है। फोर्थ क्वेश्चन है कि national internet stock exchange of India की स्थापना कहाँ पर की गई है? तो वो इंडिया में की गई है। टेबल टेनिस फेडरेशन के हेड कौन बने हैं? मेघनाथ अग्रवाल। मानवाधिकार दिवस 2022 जिसकी थीम है गरिमा, स्वतंत्रता और सभी के लिए न्याय। कीर्ति गई दीपम फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है तमिलनाडु में। और नाबार्ड के हेड कौन बने हैं? नाबार्ड के हेड बने हैं साजी केवी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे, आप इसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक शेयर करें और जो भी आपकी क्वेरीज हैं आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।